फिर ऐसे ये कौन है?
तो भाइयों कुल मिलाकर आ चुके हैं एक और नई वीडियो के साथ वापस। और गाइस काफ़ी सारे लोग बोल रहे थे कि यार चलो मोड में वो चीज़ है, कुछ और भी नया है कि नहीं।
नहीं नहीं अभी वाले पे।
तो भाई देखो इस मोड के अंदर ना ऐसे इग्लू टाइप के बहुत सारे घर हैं और आज हम लोग यहीं पे कूदने वाले हैं। अब मैं यहाँ क्यों नहीं कूदता अभी बताता हूँ। पहले तो भाई लूट लूट तो चलो ठीक है, लेकिन जो है भसड़ मचती है ना भाई, किसी को कुछ समझ नहीं आता। और ऊपर से हम वी पी एन लगा खेलते हैं, मतलब उसमें तो मौत पक्की है, बस देखते जाओ। अब देखो यहां मुझे समझ ही नहीं आ रहा मैं करूं तो क्या करूं।
भाई तेरा पिंग कहाँ?
खैर मैंने यहां पर बीन ली, चलो ये बंदा नॉक हो गया, ये कुछ ज्यादा ही उड़ रहा था भाई। अब एक बंदा वहां पेड़ के पीछे टीपी भी ले रहा था असली, इसको भी नॉक किया। अब आप लोग सोच रहे होंगे यार मैं अभी तक निकल क्यों रहा हूं ओपन में, तो भाई जैसे ही निकलूंगा ना तुरंत फाइट हो जाएगी। और गन भी कुछ खास ढंग की है नहीं मेरे पास। तो चलो गाइज अब हमें येलो कॉइन मिल चुका है, तो उड़ान भरना चालू करते हैं यहाँ से। मैंने कॉइन हाथ में लिया, अब मैं उड़ के जाता हूँ इस बंदे पर रश करने के लिए।
आइए
एंड यहाँ पर एनिमेशन में उतरते ही मैं नॉक फिनिश हो गया। अब तुम लोग सोच रहे होंगे यार बस यही था, नहीं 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 भाई, गेम तो अब चालू होगा।
यार उसको इतना
देखो वहां मैं इसलिए नहीं उतरता क्योंकि वहां ना भाई भसड़ मच जाती उतरते ही, और वी पी एन की वजह से ना भाई हमारा कुल कुल मिला के ये मान लो कि हम तो मर ही जाते हैं।
आ गया भैया, आ गया। फूट
खैर अब हम यहाँ यासना उतरे,
ये हो सिस्टम है।
जैसे ही उतरे भाई तुरंत गन फाइट, ठीक है। एक बंदे को मैंने आते ही नॉक फिनिश डाल दिया। तो वहां पर यार देखो एक तो पता है बंदे कैंप वैम्प बहुत करते हैं। जब हमारे यहाँ पर ये मोड आ जाएगा ना तब हम इसमें कूदा करेंगे, क्योंकि तब हमारा पिंग का कोई इशू नहीं रहेगा। अब आप लोग सोच रहे होंगे पिंग तो ग्रीन है, लेकिन मैं पहले ही बता चुका हूँ आप लोगों को इसके बारे में। यहाँ से अगर आपको इसमें मतलब पबजी में अगर आप लोग वी पी एन लगा खेलो, आपको फाइट में जीतना है ना, तो सिंपल सा भैया प्री फायर। अगर तुमने प्री फायर नहीं दिया ना तो सामने वाला आपको प्री फायर के अंदर भी मतलब मोस्टली मार ही जाएगा।
और आ रहा है भैया।
खैर यहाँ पर देखो आते ही मैंने तीन चार बंदों को भर दिया भाई, आपको कम से कम सुकून तो मिल रहा है मेरे को।
अरे क्या जबरदस्ती खुद ही यूज होती है भाई, छी भाई।
अब इसके बाद में देखो वहां पे बंदों को मारने के बाद हम लोग यहाँ आए थे, और जैसे ही हम लोग यहाँ आए तभी
पिंग तो हाई हो रहा है भैया, क्या ही कर सकते हैं।
कसम से गोली नहीं लगी भाई, ये तो बेइज्जती होगी आज। चलो जैसे भी तैसे भाई इस बंदे को मार दिया और इसका किल भी मेरे को मिल चुका है। अब ये मैच गाइस बहुत ही ज़्यादा इंटेंस होने वाला है, क्योंकि ये पूरा मैच जो है ना शुरू से लेके एंड तक भाई यहाँ जॉर्ज पुल की स्क्वाड हाउस पे खत्म हो जाएगा, बस देखते जाओ।
यही था वो दोबारा जिसने मारा था। अभी आपकी आवाज़ कम बता के मुझे क्या मिल जाएगा? ना मैं स्ट्रीम कर रहा हूँ ना मैं कुछ कर रहा हूँ।
अब देखो इसके बाद में हम लोग यहाँ पर बैठ के बंदों को देख रहे थे, क्योंकि सामने जो थे बंदे थे, हम लोगों को दिख रहे थे, स्पॉट हो रहे थे, बट लेकिन वो आ नहीं रहे थे। अब उनको कैसे भी करके बुलाना था यहाँ।
डासिया राइड कर दी
Marked a location.
Finally एक डासिया दिखाई दी, और यार ये डासिया भी दिखाई क्या दी, ये उधर की तरफ ही चली गई।
किस टाइम
कुल मिला के एक बार को लग रहा था कि चलो फाइट होने वाली है, बट कोई फायदा नहीं।
आ रहे हैं वो खुद क्या चल रहा है।
एंड गाइस अब जो एक एक करके यहाँ इतनी सारी स्क्वाड आने वाली है ना, बस तुम देख जाओ इतनी इंटेंस फाइट होने वाली है यहाँ।
राइट वाला नॉक कर दिया।
भाई साहब मेरी हेल्थ, मैंने फॉल बैक लिया, टीममेट ने कवर दिया।
इधर आओ भैया, लो थे आप।
अब सबसे पहले तो मैंने हेल्थ लगाई भाई, रेड जोन गिर रहा है, बंदे रश कर रहे हैं, मतलब चल क्या रहा है इस गेम में ये।
कोशिश वाला रेव हो जाएगा।
और ऊपर से गन के नाम पे भाई क्या बोलूं मैं तुम्हें। अब देखो बग्गी लेकर है, एक और बंदा आ चुका था, ठीक है, तो मैं सोचता हूँ कि उड़ के जाता हूँ, इसको सरप्राइज देता हूँ। अब जैसे ही यहाँ आया, ये किसने नॉक किया भाई इसको? एक और गाड़ी आई पीछे से, दूर से पड़ी मेरे को। ओके तो गाइस देख रहे हो भाई चारों तरफ से घिर चुके हैं हम लोग। सबसे पहले तो भाई मैंने इसको फिनिश किया, उसके बाद पहले देखते हैं इसकी पेटी में क्या है। चलो कम से कम इस पे स्कारल तो है। अब देखो हमारे आसपास ढेर सारे बंदे थे, ठीक है। लो एक और स्क्वाड का रश हो गया यहाँ पर, और यहाँ मैं एमओ उठाने भूल गया। नाइस भाई क्या चल रहा है आज ये। खैर देखो अब तुम्हारा भाई बिना गोलियों के रश करने वाला है। यहाँ पर मैंने ग्रेनेड की पिन खींची क्योंकि मुझे एग्जैक्टली पता था कि बंदे देखो यहाँ है। एक नॉक,
चौड़ नॉक।
एक और ग्रेनेड की पिन खींचता हूँ, और भाई मुझे लग रहा है शायद मेरा किल चुराने की कोशिश की गई कहीं से। स्मोक किया है पेटी पे, क्योंकि लेफ्ट में ही बंदों का साउंड आ रहा था।
ठीक है,
तो चलो गाइस अभी हेल्थ वगैरह मार ली गई है, और यहाँ पर देखो स्मोक भी मैंने करके रखा है। सबसे पहले तो भाई पेटी लूटता हूँ।
इनको मारना है क्या ये जो लेफ्ट वाले हैं? ठीक है
अब देखो मेरे पास लूट तो ठीक ठाक हो चुकी है, लेकिन अभी तक ये नहीं पता कि बंदे कितने और कहाँ हैं भाई, क्योंकि चारों तरफ से तो गोलियां पड़ी रही हैं। तो सबसे पहले तो मैं आसमान में आया, क्योंकि इधर फिर से एक बंदा आ चुका था। सबसे पहले एक स्मोक कर देता कि मेरे को पीछे से ना पड़े।
नहीं रुक जाऊँ।
भाई साहब क्या चल रहा है ये, कितने सारी स्क्वाड आ गई है यहाँ पे। ये निकाला पहले बहुत ही प्यारा सा नॉक। अब देखो भाई यहां पर ना बस जल्दबाजी दिखाने से कोई फायदा नहीं है। दो बंदों को नॉक किया, फिनिश। अब एक बंदा शायद अंदर ही था, उसने अभी भी फायर किया और भाई यहां पर एक स्क्वाड को तो मार दिया, बट अभी स्क्वाड हाउस में बंदे थे और वो धीरे धीरे शायद क्लोजिंग भी कर रहे थे।
हाँ शॉट एक बॉट भी था यहीं पे,
देखो मैंने यहाँ पर एक ग्रैंड की पिन खींची, ये ले भाई कैच कर। गाइस अगर नॉक हो जाता ना तो भाई मजा ही आता।
उससे वो रेफ देने के जाएगा उसमें।
अब देखो ये बंदा कूदा, ये आया इस समय, और ऐसे टाइम पे कौन सा बॉट आता है भाई। ये देखो बेचारा बॉट देखने के चक्कर में मारा गया भाई, लिटरली गाइस बॉट देखने के चक्कर में।
<laughs> आग दिया इसने, आग दिया। भैया आपकी सही में वॉइस कम आ रही है बहुत ज़्यादा, आप इसको फिक्स करो प्लीज़ जल्दी।
अब गाइस देखो यहाँ पर सारे बंदों को हम लोगों ने क्लियर कर दिया, लेकिन एक बार गाइस कमेंट करके बताओ कि तुम लोगों को यहाँ की फाइट मतलब इंटेंस तो थी, मतलब कि जिस हिसाब से चारों तरफ से बंदे आए, पता नहीं किसने किसको मारा। हाँ लेकिन हमारे पास जो भी आए थे हमने सबको मार दिया। अब इसके बाद में देखो हम लोग गाड़ी लेके यहाँ से निकलते हैं एंड जैसे निकलते हैं तभी कसम से भाई इस गाड़ी में गोलियां कनेक्ट कर पाना भाई बहुत ही मुश्किल है। एक और गाड़ी पीछे से आई।
भैया भैया भैया
अब देखो सबसे पहले तो मैंने ग्रेनेड की पिन खींची इन बंदों के लिए, कोई नॉक नहीं निकला।
बताइएगा आपने बस ये है।
भाई क्या चल रहा है गाइस, ये सारे बंदे जा कहाँ रहे हैं।
दिखाओ।
अब सबसे पहले तो देखो गाड़ी लेकर रोटेशन मारते हैं, ठीक है, और इस स्क्वाड से फिर से बंदे आ चुके हैं
ये कौन है?
भाई, आगे से पड़ रही है, पीछे से पड़ रही है। अब यहां देखो मैं नॉक हुआ, मेरे टीममेट ने सबसे पहले इसको नॉक किया, उसके बाद में उसने मेरे को तुरंत रिवाइव दिया।
रहिए रहिए।
अब बस एक बार मैं कैसे भी करके यार यहाँ रिवाइव हो जाऊं, फिर देखो रिवाइव हुआ, रश हुआ तुरंत। भाई गाइस इसे बोलते हैं जीवन दान गाइस।
ये गिर के नॉक हो गया। शिट, एक ही बचा था। नाइस,
क्या मतलब उसने मेरे को देखा ही नहीं, एक एच पी पे मैंने इसको नॉक किया, फर्स्ट किट लगाई, एक और बंदा आया।
साला किल चुरा लिया।
अब इसने देखो मेरा किल चुरा लिया, पता नहीं मेरा चुराया फिर मेरे टीममेट का, बट अब वो रिवाइव दे रहा था, मुझे ये कॉल मिल चुकी थी, मैंने ग्रैंड की पिन खींची, थ्री टू वन एंड
नेट मार रेफ दे रहा है, रेफ दे रहा है। नहीं
बस एक आखिरी बचा आ, बंदा बचा है गाइज, ऑलमोस्ट क्लच होने ही वाला है। ग्रैंड की पिन खींच के रखी क्योंकि मेरे को बंदे की जो पोजीशन थी वो पता थी।
जॉन सिस्टम है।
भाई साहब डी बी एस का दबदबा तो यहाँ भी चल रहा है, मानो चाहे मत मानो। अब यहाँ मैंने अपने टीममेट को जो है बचाया पूरी स्क्वाड को मार के। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक और एक सब्सक्राइब जरूर करना। अब इसके बाद में देखो वहाँ सब बंदों को खाली करने के बाद में हम बंदों को ढूंढने के लिए निकल जाते हैं और हम लोग आते हैं इस वाली हिल पे। और जैसे इस वाली हिल पे आते हैं देखो हमें एक बंदा दिखाई देता है। बाय the way guys ये वाली गाड़ी मतलब तुम लोगों ने अगर ये गेम अभी तक नहीं खेला है तो मैं तुम लोगों को बता दूं भाई बहुत ही कमाल की है। इसमें जो ये थ्रस्ट यूज होता है ना भाई मजा आता है, एक साथ तुरंत भाई स्पीड पकड़ता है ढाई सौ तीन सौ की, पता नहीं चार सौ कितने की। अब देखो जैसे मैं यहाँ आया बंदा दिखा, अब देखो यही दिक्कत है, मैं आप लोग बता दूं वी पी एन से गोलियां कनेक्शन का यही इशू है।
ये पीछे
मतलब इतना ईजी बढ़िया स्प्रे था, बट आप लोग कहोगे कि मैंने हक दिया, आप ऐसा भी कह सकते हो, बट लेकिन सही में उसको कनेक्ट हुई नहीं गोलियां, क्या कर सकता हूँ। बंदा मुंह पे,
पीछे है।
और भाई साहब
चलिए
अब इसको तो मार दिया, अब जाना था हम लोगों को जोन में। खैर ये वाली गाड़ी है तो हमको दिक्कत की कोई बात नहीं है भाई, जोन कहीं भी हम निकल जाएंगे। अब देखो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर रुक के बूस्ट वगैरह करता हूँ और उसके बाद में हम लोग आए थे रोजॉक स्क्वाड हाउस में।
ए भाई ये पीछे हैं।
बट जैसे यहाँ पर आए तभी हमने देखा कि किसी ने तो भाई यहाँ पर ड्रैगन को बुलाया है, ड्रैगन से विश मांगने के लिए।
चलिए चलिए
तो हम लोग निकल पड़ते हैं सीधा उस वाले स्पॉट पे जहाँ ड्रैगन स्पॉन होता है। अब जैसे यहाँ पर आए,
यहीं रोक लो और ना उसके बाद चलते हैं।
अब देखो वहां से फायरिंग के साउंड आ रहे थे, मतलब कि बंदे तो वहां अभी भी हैं।
उस पे बैठा है वो एक, क्या नाम है उसका?
जैसे मैं रुका गाइस पहला नॉक तो क्या ही था और मेरे टीममेट ने दूसरे बंदे को मार दिया।
हम अरे
कुल मिला के यहाँ एक डुओ था वो कंप्लीट हो गया, मतलब खत्म ही हो गया। उसके बाद में हम लोग चलते हैं, अब देखते हैं ड्रैगन के पास अगर कोई विश वगैरह बची हुई है तो उसको लेते हैं।
चलो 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 चलो।
भाई इस गाड़ी की सबसे बेस्ट चीज़ है गाइस, ये कहीं नहीं फंसती है ना पलटती है, कुछ नहीं होता भाई इसका।
सिस्टम है। अरे नहीं, वाइट वाइट नहीं हो जा रहे भाई। विश करो विश करो।
और यहाँ पर देखो हम लोग आके विश मांगते हैं और स्ट्रेंथन की, यार यही तो चाहिए, ये भाई सबसे अच्छी विश है।
टेंशन की।
अगर आप लोग कभी ये मोड खेलोगे जब बीच में के अंदर, मैं आप लोगों को बोलो बस यही विश लेना भाई, इससे बहुत ज़्यादा फायदा है।
ए कहाँ भाग गया? <laughs> ये तो चले जा रहा है।
खैर अब इसके बाद देखो यहाँ के बंदे तो क्लियर हो चुके थे। जब हम बंदों को ढूंढ रहे थे तो देखो यहाँ पर जैसे हम लोग आए
साउंड आया था ना हल्का सा। हाँ मुझे भी आया था। हाँ बंदे हैं। बूम से मारो, बूम
हमें पता चलता है कि इस वाले घर में एक बंदा है। अभी हम लोग को दिख गया था पीक करते हुए, तो देखो भाई इसको कैसे मारते हैं। अब जैसे यहाँ पर आए तो मुझे पता चला यहाँ दो बंदे हैं भाई। तो सबसे पहले तो मौली हाथ में ली, ये तो भैया फंस गया, ये तो पक्का नॉक होगा। और भाई साहब नॉक हुआ, बचा दूसरा बंदा, उसके लिए ग्रेनेड की पिन खींची, ये फेंका। अब ऊपर वाला बंदा भी भाई बहुत लेट होगा, यही सोच के मैं पता क्या सोचता हूँ कि एक काम करता हूँ, इसको पैन लेके मारने जाता हूँ, ठीक है।
पैनिक।
और जिस हिसाब से बैठा हुआ था ना, इसकी मासूमियत देख के मेरे को लगा भाई इसको तो चलो पेन से ही मारते हैं, बट भाई मेरा पेन तो नहीं कनेक्ट हो पाया, लेकिन उसने जरूर मेरे को कनेक्ट कर दिया। अब यहाँ देखना गाइस मैं इसको कैसे मारने वाला हूँ, ठीक है। फर्स्ट किट लगाई जैसी, तभी बंदा बाहर आया
मैं डैमेज दे क्या उसको? अरे खाली। <laughs>
और यहाँ पर गाइस मैंने इसका बीम का यूज करके इस बंदे को बड़े ही आराम से मार दिया। अब इसके बाद में केवल तीन बंदे बचे थे और हम लोग चिकन के ऑलमोस्ट पास थे।
सॉरी ब्रदर।
अब अब अगर आप देखो अभी तक भी वीडियो देख रहे हो तो मेरे को एक बार कमेंट करके बताओ कि क्या इस मैच में हमारा चिकन होने वाला है या फिर नहीं। देखते हैं कौन कौन सही होने वाला है, कौन कौन गलत होने वाला है। तो बस हम लोग निकल पड़ते हैं पहले बंदों की तरफ। अब देखो जैसे यहाँ पर आया, अब मैं यहाँ पर ले रहा था भैया अपना मसाला, लेकिन
Help! Marked a location.
मुझे क्या पता था कि गाइस बंदे मेरे मुंह पे ही बैठे हुए हैं। जी हाँ गाइस भैया मैं तो बीम ले रहा था, वो बीन्स जिसके लिए मतलब जिससे उड़ने की स्ट्रेंथ मिलती है, बट यहाँ बंदे थे और हुआ कुछ ऐसा कि देखो मैं तो रिवाइव नहीं हो पाया। मेरे टीममेट ने I think दो बंदों को नॉक कर दिया था और बट उसने जो आखिरी बंदा था उसने उसको मार दिया। तो एक डिलीशियस चिकन डिनर तो हम लोगों को नहीं मिल पाया। बट देखो तुम ये वाली फाइट, ठीक है, देखना यहाँ पर जैसे मैं फिनिश हुआ, अब देखना बस किल फीड आप लोगों को दिखाई देगा। तो किल फीड में देखना मेरा टीममेट पहले एक बंदे को नॉक करेगा, फिर वो दूसरे बंदे को नॉक करेगा और तीसरे बंदे से वो मर जाएगा। तो काश अगर मैं रिवाइव हो जाता ना तो भाई चिकन तो फिर ईजी मिल ही जाता। बाय the way guys अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर करना, अगर अच्छी है तो चैनल पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करना। न्यू मोड जल्दी आ जाएगा bgmi के अंदर, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था अगस्त में पंद्रह तारीख तक। फिलहाल गाइस मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम एंड thanks for watching.